तो Apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम class 7th में सब्जेक्ट social science में chapter study करेंगे। चैप्टर है हमारा human environment. इसमें हम सेटलमेंट्स की बात करेंगे, ट्रांसपोर्ट की बात करेंगे और कम्युनिकेशन की बात करेंगे इस चैप्टर में। तो चैप्टर शुरू करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक एंड शेयर करें। तो ये शुरू करते हैं चैप्टर को। We have read in the earlier chapter about the environment which consist of both natural and man made environment. तो देखिए अर्लियर चैप्टर में जो इससे पहले हम चैप्टर था उसमें क्या पढ़ा था हमने कि जो हमारा एनवायरनमेंट है, हमारा जो आसपास का एरिया सराउंडिंग है, उसमें ज़्यादा देखिए दो चीज़ों का बना हुआ है, नेचुरल जो कि कुदरत ने दी है और मैन मेड जो कि हमने बनाई है। तो इन दिस चैप्टर, इस चैप्टर में हम we will study about the specific aspects of the human environment. तो हम human environment के बारे में कुछ स्पेसिफिक खास बातों को डिस्कस करेंगे, स्टडी करेंगे, जो कि किससे रिलेटेड है, सेटलमेंट से रिलेटेड है, ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है, आवाजाही से, और कम्युनिकेशन से, बातचीत से। तो बात करते हैं सेटलमेंट्स की। तो सेटलमेंट्स मीन्स क्लस्टर और ग्रुप ऑफ हाउसेज। सेटलमेंट्स क्या होता है कि एक जगह पे क्लस्टर मीन्स एक ग्रुप सा है, कई सारे घर हैं आसपास, तो उसको हम कहते हैं settlements. Settlement is the primary residence of the humans in society. देखिए सोसाइटी में जो ह्यूमंस हैं वो सेटलमेंट्स मीन्स ग्रुप्स में रहते हैं, आसपास कितने ही घर होते हैं, इकट्ठे रहते हैं। इन एंशिएंट टाइम्स, पुराने समय में, human beings led a life of food gathering and move from one place to another in search of food. तो देखिए एंशिएंट टाइम मीन्स पुराने समय में क्या था, जो ह्यूमन था, इंसान था, वो किस तरह की लाइफ लेड करता था, व्यतीत करता था, फूड गैदरर की, जो कि फूड गैदर करता था और मूव करता था एक जगह से दूसरी जगह सर्च के लिए, फूड की सर्च के लिए, फूड, फूड को ढूँढने के लिए। They did not have a permanent settlements. उनके पास कोई परमानेंट हाउस नहीं होता था, एक जगह नहीं होती थी फिक्स जहाँ पे वो रहेंगे। तो hence lived a nomadic, nomadic life. तो नोमैडिक मीन्स ऐसे ही तुरता फिरता रहता था, उसका कोई खास ठिकाना नहीं था पक्का। They were completely dependent on the environment. वो पूरी तरह से एनवायरनमेंट मीन जो हमारी सराउंडिंग है उसके ऊपर डिपेंड करते थे। किसके लिए? सेटिस्फाई करने के लिए अपनी बेसिक नीड, अपनी ज़रूरी जो ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, जैसे फूड की ज़रूरत है, भोजन की, शेल्टर मीन रहने की, क्लॉथिंग मीन कपड़ों की। Thus their settlements were temporary. इसलिए उनकी जो सेटलमेंट्स थी वो टेम्प्रेरी थी, वो इसी चक्कर में इधर से उधर घूमते रहते थे, उनका कोई परमानेंट हाउस नहीं होता था। In the past stone age, लेकिन जो स्टोन का एज आया, पत्थर का युग आया, human beings learned the art of agriculture and farming. तो इंसान ने क्या था, एग्रीकल्चर करना, फसलें उगाना और फार्मिंग में पशु पालना शुरू कर दिया था। Gradually the concept of settled life came into the being. तो आहिस्ता आहिस्ता, ग्रेजुअली मीन आहिस्ता आहिस्ता क्या था, कंसेप्ट आया उनके अंदर कि हम क्यों ना मिलकर एक जगह रहें। तो एक जगह पे उसने घर बना के रहना शुरू कर दिया।
The shelters were built near the areas where land could be cultivated for a temporary stay. तो देखिए जो सेटलमेंट्स थी वो कहाँ की उसने, उन एरियाज में हम उसने बिल्ड किए सेटलमेंट्स, अपने घर बनाए जहाँ पे क्या थी, लैंड वो कल्टीवेट कर सके, एग्रीकल्चर के लिए यूज कर सके, टेम्परेरी स्टे कर सके। The settlements were made with the help of branches of tree. तो उसने क्या किए, घर किस चीज़ के बनाए, ब्रांचेस के, टहनियों के बनाए, ट्रीज की टहनियों से, और उसको लीफ से कवर किया। तो जैसे पिक्चर में देख सकते हैं settlements after the stone age. देखिए झोपड़ी है जो कि ब्रांचेस की और पत्तों की बनाई गई है यहाँ पे देखिए। तो एग्रीकल्चर उगाना शुरू कर दिया। आफ्टर द स्टोन एज, देखिए स्टोन एज के बाद सेटलमेंट्स वर ऑक्यूपाइड सीजनली, तो सीजनल बेस पे होने लगी। Now human being started changing their settlements with the change of season. अब क्या था, ह्यूमन सीजन के साथ, मौसम के साथ अपना जो सेटलमेंट था वो बदलने लग गए, अपने घर वगैरह बदलने लग गए। In those areas where the climate condition were suitable, जहाँ पे देखिए कंडीशन मौसम सूट, सूट करता था, number of settlements were more and clustered, वहाँ पे ज़्यादा टाइप के घर थे, ज़्यादा टाइप के लोग रहने लग गए। तो देखिए discoveries of fire, iron and wheel were the big steps toward the civilization. तो सिविलाइजेशन में, मानवता में क्या था, सबसे बड़ी जो डिस्कवरी थी फायर की, आग की, आयरन की और व्हील की, पहिए की, उससे क्या है बहुत बढ़िया स्टेप उठाया। The tools became more sophisticated, अब जो टूल थे बहुत अच्छे बन गए थे। Farmer started cultivating crops near the river banks. तो इंसान ने क्या था, फार्मर्स ने क्या था, खेती बाड़ी करनी शुरू कर दी। कहाँ पे, किनारों पे, बैंक्स मीन किनारों पे, नदी के किनारों के आसपास, जैसे कि नाइल नदी है, इंडस नदी है। With the passage of time, समय के साथ समय बीतता गया, human beings learn new ways of farming. इंसान क्या था, नए नए तरीके सीखता गया फार्मिंग करने के, खेती बाड़ी करने के। Now they started living a settled life. उसने अब क्या है, सेटल्ड लाइफ मीन एक जगह पे रुक के रहना शुरू कर दिया। As crops required constant care throughout the cropping period, क्योंकि फसलों को क्या था, ध्यान रखना पड़ता है जब तक फसल पकती नहीं, तो इस कारण उसको एक जगह पे रहने की आदत पड़ गई, वो एक जगह पे रहना शुरू कर गया। तो देखिए ये स्टेजेस ऑफ इन्वेंशन है व्हील की पिक्चर में। सबसे पहले देखिए रोलर के ऊपर किसी चीज़ को मूव करने लगा, आहिस्ते आहिस्ते स्लेज के ऊपर किया, तो फिर दोनों को कॉम्बिनेशन कर दिया। तो करते करते देखिए उसने क्या है, ये व्हील का जो है आविष्कार कर दिया, जिसको कार्ट कहते हैं। तो देखिए बात करते हैं चैप्टर की, they were not required to wander in search of food. अब उनको देखिए फूड के लिए, भोजन के लिए इधर उधर वांडर मीन्स घूमना नहीं पड़ता था। And could afford to settle down at one place, और एक जगह पर रुक के इन चीज़ों को प्रोवाइड कर सकते थे, बंदोबस्त कर सकते थे। Hence building of the permanent shelters, इसलिए पक्के घर, पक्के सेटलमेंट्स, शेल्टर्स बनने शुरू हो गए। डोमेस्टिकेशन होना शुरू हो गया एनिमल्स का, उन्होंने पशुओं को रखना शुरू कर दिया।
यूजेज ऑफ क्लॉथ, कपड़ों का यूज़ होने लग गया, फाइबर के कपड़ों का, जिससे कि वो एक पार्ट बन गई ह्यूमन लाइफ का कि सेटल्ड घर होना चाहिए, प-, पशु रखने हैं, कपड़े डालने हैं, ये उनकी एक आम सी हैबिट बन गई। तो with the advancement of the science and technology, जैसे जैसे साइंस और टेक्नोलॉजी उनकी एडवांस होती गई, प्रोग्रेस करती गई, human beings have been able to modify their natural environment as per the need. तो उसी के साथ ही वो क्या है, अपने जो आसपास का जो नेचुरल कुदरती एनवायरनमेंट था उसको बदलने लग गया अपनी ज़रूरतों के हिसाब से। Now the settlements protect the human beings from the harsh temperature. अब देखिए जो लोग थे जो जहाँ पे रह रहे थे वहाँ पे ह्यूमंस क्या था, अपने आप को हार्श टेम्परेचर मीन ज़्यादा हाई या ज़्यादा लो टेम्परेचर बचा सकते थे, चिल्ली विंड्स मीन जमा देने वाली ठंडी हवाओं से बचा सकते थे, rough terrain, rough areas, rough मौसम से बचा सकते थे, and also give them privacy, उनको प्राइवेसी मिली उसे। तो with the expansion of agriculture activity, जैसे जैसे एग्रीकल्चर की एक्टिविटीज बढ़ती गई, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स बढ़ते गए, उनके जो पशु पालना का तरीका बढ़ता गया, माइनिंग खुदाई करते रहे और इंडस्ट्रियलाइजेशन में फैक्ट्री लगती रही, the natural environment has been adversely affected. तो देखिए जैसे जैसे एग्रीकल्चर एक्टिविटीज बढ़ती गई, लोगों का पशुपालन करना शुरू हो गया, वो सेटल लाइफ जीनी शुरू कर दी, माइनिंग मीन खदानें खोदनी शुरू की इंसान ने, फैक्ट्रीज लगानी शुरू कर दी, तो उससे क्या था, जो नेचुरल एनवायरनमेंट था वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ, हमने काफ़ी ज़्यादा उसको नुकसान किया। तो ग्रोथ ऑफ टाउन्स, बड़े बड़े शहर की ग्रोथ, सिटीज की ग्रोथ, तो as well as industrialisation, factory को लगना, have shrunk the green belt area. तो उससे क्या था, जो हमारा ग्रीन बेल्ट एरिया में जो प्लांट्स थे उस एरिया के वो इफेक्ट हो गए, हमने उनको काट दिया। तो pollution as well as defective methods of ploughing, तो एक तो प्रदूषण के कारण, एक डिफेक्टिव ने गलत तरीकों से जिससे हम प्लाउ करते थे, खेतीबाड़ी करते थे, have resulted in ecological imbalance, जिससे हमारा इकोलॉजिकल बैलेंस इम्बैलेंस मीन्स जो चीज़ें जितनी तादाद में थी, रेशो में थी, वो रेशो बिगड़ना शुरू हो गया, which is a matter of great concern to all of us, जो कि हमारे लिए सबके लिए एक सोचने वाली बात है, एक बहुत मैटर है महान सोच का। तो बात करते हैं factor responsible for the permanent settlements. Permanent settlements के लिए कौन कौन से फैक्टर उत्तरदायी हैं। फर्स्ट देखिए availability of water. If we go through the history, अगर हम इतिहास को देखें, most of the civilization developed near the river valleys. तो ज़्यादातर जो सिविलाइजेशन थी, ज़्यादातर जो लोग थे, मानव थे उस समय के, वो रिवर्स की वैलीज मीन रिवर के आसपास रहते थे। जैसे कि एग्जांपल इंडस वैली सिविलाइजेशन जो इंडस नदी के पास रहती थी। इवन टुडे, आज के समय भी, भी water is an important source for the growth of villages and towns. तो आज के समय में भी जो पानी है बहुत अच्छा सोर्स है, जिसके कारण जो गांव और शहर जहाँ है ग्रोथ कर रहे हैं। इन डेजर्ट एरिया जहाँ पे रेगिस्तान है, houses are clustered around the source of water. तो आप देखोगे रेगिस्तान एरिया में भी जो घर हैं, जो लोगों का रहना है, हाउसेज, वो वहीं होंगे जहाँ पे आसपास कहीं पानी है। This source में भी वेल, जहाँ तो वो कुआं हो सकता है, चाहे वो पॉन्ड में छप्पड़ हो, चाहे वो कोई ओसिस हो।
तो the settlements they grow around a source of water are known as wet point settlements. तो देखिए जो भी सेटलमेंट्स आदमी जहाँ भी कहीं रह रहा है पानी के आसपास के एरियाज में, तो उसको कहते हैं वेट पॉइंट सेटलमेंट्स। तो सेकंड देखिए relief features, they play important role in the development of settlements. Settlements को डेवलप करने में इस, इनका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, मेन रोल है। Plains are favourable location for the establishment of settlements. क्योंकि ज़्यादातर लोग क्या है प्लेन एरियाज को चूज करते रहने के लिए, जो कि एरियाज प्लेन है। It is easy to have a good transport network here which makes it possible for people to move easily from one place to another. तो प्लेन एरियाज में क्या है, जो ट्रांसपोर्ट है वो अच्छा होता है, उसका नेटवर्क मीन ज़्यादा तरह के ट्रांसपोर्ट के साधन होते हैं प्लेन एरियाज में। आप देखिए पहाड़ों पर जाएँ, वहाँ पर ना तो रेलवे मिलेगी, ना ही जहाज़ उतरने का कोई जगह होगी, और ना ही बसें ट्रक इतनी ज़्यादा हो पाएंगी। तो प्लेन एरियाज में सभी चीज़ें जो बढ़िया होती हैं ट्रांसपोर्ट में, तो इसलिए एक जगह से दूसरी जगह मूव करना उसको आसान होता है इंसान को। इन इंडिया, इंडिया में many towns and cities have developed in northern plains. तो ज़्यादातर जो शहर और गांव, जो शहर और टाउन्स हैं, बड़े बड़े सिटीज़ हैं, वो नॉर्दर्न उत्तर प्लेन्स में हैं। In these areas, in areas में settlements are more compact. Settlements compact में बहुत ज़्यादा नज़दीक नज़दीक लोग रह रहे हैं, बहुत ज़्यादा पॉपुलेटेड हैं। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ बात करें in high land areas, mountains की बात करें, जहाँ पे नेचर ने क्या है रिस्ट्रिक्ट किया है इजी मूवमेंट्स को भी, इजी मूवमेंट्स पॉसिबल नहीं है ट्रांसपोर्ट के, तो पॉपुलेशन क्या है वहाँ पे, जनसंख्या कम है। It results in few and dispersed settlements. वहाँ पे क्या है, बहुत कम लोग हैं जो इधर उधर रह रहे हैं, ज़्यादातर खाली जगह पड़ी है। तो बाकी स्पेशल साइट्स क्या है, some sites are chosen for the settlements because of their natural beauty. कुछ जगहों को लोग इसलिए चूज करते हैं वहाँ रहना क्योंकि वहाँ पे नेचुरल में कुदरती सुंदरता है। These are called tourism based town. तो देखिए टूरिज्म के, टूरिज्म, टूरिज्म मीन्स टूरिज्म के बेस्ड के ऊपर जो टाउन्स हैं, they provide employment to many people. तो इनसे कई लोगों को क्या है, रोजगार मिलता है। तो बात करें इन इंडिया, इंडिया में श्रीनगर है, गोवा है, शिमला है, नैनीताल है, ऊटी है, ये क्या है some of the such cities, कुछ ऐसी जगह है जहाँ पे टूरिज्म मीन्स आने वाले घूमने वाले लोग बहुत आते हैं, जिसके कारण यहाँ पे बड़े बड़े टाउन बन गए हैं। तो all the factor you just read are related to one another. तो ये सभी फैक्टर एक दूसरे से रिलेटेड हैं। When we are looking at the land as determining factor for settlement, जैसे हम लैंड को देखते हैं उसके फैक्टर्स को, सेटलमेंट्स को, वाटर कैन नॉट बी इग्नोर्ड, हम वाटर को कभी इग्नोर नहीं कर सकते। Similarly the culture, the social setup and other environment factors are also important. साथ के साथ वहाँ का कल्चर क्या है, वहाँ की सोसाइटी में कैसा लोगों को रहना सहना है, और बाकी जो एनवायरनमेंट फैक्टर्स हैं उनको भी हम इंपॉर्टेंट मानते हैं।